Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAMKI। जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स आपको समय समय पर मिलते रहें। ओके, तो आज हम लोग कक्षा दसवीं की संस्कृत, जिसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पचास मार्क्स के पूछे जाते हैं, वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर objective type question with answers के साथ करने वाले हैं। तो आइए तो हम लोग पहले देखते हैं हिंदी में वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर। ओके, बहुवैकल्पिक प्रश्नोत्तर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एमसीक्यू पचास मार्क्स के पूछे जाते हैं और ये है आपका गद्य खंड से लिया गया है, ठीक है। तो आइए हम लोग अपने टॉपिक पे आते हैं। आज देखिए, मैं आपको ये बता देती हूँ यहाँ पे किस तरह से आपको पूछे जाते हैं। यहाँ पे है बहुवैकल्पिक प्रश्नों के उत्तर ओ एम आर सीट उत्तर पत्र पर लिए जाएंगे। इसमें प्रश्न संख्या के नीचे दिए हुए विकल्प के अक्षर ए बी सी डी गोल घेरे में दिए रहेंगे। सही विकल्प को दर्शाने के लिए बॉल पॉइंट पेन से गोल घेरे को पूर्ण रूप से भरें। उदाहरण के लिए नीचे दिए गए प्रश्न देखें। यहाँ पे है क्वेश्चन नंबर पहला, पटना एवं कौमुदी महोत्सव कब मनाया जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, गुप्त वंश काल में, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है, इस प्रश्न के लिए ओ एम आर सीट में बनाए घेरे इस प्रकार हैं। यहाँ पे देखिए इस प्रकार हैं सारे। तो इसका राइट आंसर बी हो जाएगा, हम आपको बताए थे। तो प्रश्न संख्या का सही विकल्प बी है। ओ एम आर सीट में सही विकल्प भरने की विधि देखें। ये करेक्ट मेथड है, ये रॉन्ग मेथड है। आप लोग एग्जाम में इस तरह से मार्क आइएगा तो एक नंबर या जितने नंबर के पूरे मिलेंगे। अगर इस तरह से मार्क आइएगा तो एक नंबर भी आपको नहीं मिलने वाले हैं। ओके, तो आइए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। ये आपका अभी हिंदी में है, अभी हिंदी में करा रही हूँ, इसके बाद ऑब्जेक्टिव का कराऊंगी तो वो संस्कृत का रहेगा। चलते हैं हम लोग इसे देख लेते हैं। पहले गद्य खंड का पहला पाठ है पाटलिपुत्रवैभवम्। ओके, तो क्वेश्चन नंबर पहला इसका है, कालचक्र के कारण कितने वर्ष तक मध्यकाल में पटना की स्थिति जर्जर रही? तो इसका C is the right answer, दो सौ वर्ष तक। क्वेश्चन नंबर टू है यहाँ पे आपका, पटना का इतिहास कितना पुराना है? तो A is the right answer, पच्चीस सौ वर्ष। क्वेश्चन नंबर थ्री है यहाँ पे, यूनान को राजदूत कौन था? यूनान का राजदूत कौन था? तो C is the right answer, Megasthenes. Question number four है यहाँ पे, आइए देखते हैं हम लोग।
क्वेश्चन नंबर फोर है, सरस्वती का कुल गृह कौन सा महानगर था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पाटलिपुत्र। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पे। परिभूत पुरंदरम स्थानम की संज्ञा किसे दी गई है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, पाटलिपुत्र नगर को। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वराह मिहिर द्वारा रचित कौन सा ग्रंथ है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, बृहत संहिता। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन पे। गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थल कहाँ है? तो आप लोग बताइएगा, A is the right answer Pataliputram. Question number eight पे हम लोग आते हैं अब। बिहार का राजधानी नगर कौन सा है? तो A is the right answer Pataliputram, आप लोग सभी जानते होंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, काव्य मीमांसा के रचनाकार कौन है? तो A is the right answer Rajashekhar. Question number ten है, बुद्ध के समय में पटना का नाम क्या था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका B Pataligram. Question number eleven है, पाटल पुष्पों की पुतलिका रचना के आधार पर पटना का कौन सा नाम है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी पाटलिपुत्र। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे। ट्वेल्व है, मेगास्थनीज पटना किसके समय में आया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है, पटना में कौमुदी महोत्सव कब मनाया जाता था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए गुप्त वंश काल में। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन पे हम लोग क्या कहता है देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है यहाँ पे आपका, पाटलिपुत्र पटना के नाम से कब से प्रसिद्ध हुआ? तो C is the right answer मध्यकाल में। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है यहाँ पे आपका, कूटनीतम काव्य के कवि कौन है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा B Damodar Gupta. Question number sixteen है आपका, राजशेखर की रचना कौन सी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ए काव्य मीमांसा। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन है यहाँ पे आपका, कौमुदी महोत्सव किस ऋतु में मनाया जाता था? तो D is the right answer शरद ऋतु में। क्वेश्चन नंबर एटीन है आपका, पटना नगर की पालिका देवी कौन है? पटना नगर की पालिका देवी आपका C is the right answer Patan Devi है। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन है, पाटलिपुत्र किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए गंगा नदी के किनारे, आप सभी जानते होंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, पटना शब्द की किस शब्द से उत्पत्ति हुई? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, पतनाथ। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है यहाँ पे आपका, पाटलिपुत्र का नामांतरण क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा D, Kusumpur. Question number twenty two है, पाटलिपुत्र किस राज्य की राजधानी है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा A, Bihar. Okay, question number twenty three है, गांधी सेतु पुल कहाँ अवस्थित है? आपके पास चार ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा D, Pataliputra. Question number twenty four है, गोलघर कहाँ अवस्थित है? तो A is the right answer, Patna. Question number twenty five है आप लोगों का, पटना के किस दिशा में गंगा नदी प्रवाहित होती है? तो C is the right answer, उत्तर दिशा में। Okay, question number twenty six है यहाँ पे आप लोगों का, किस काल में पटना का नाम पाटलिग्राम था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, बुद्ध के काल में। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, महावीर मंदिर कहाँ अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C, Patna. Question number twenty eight है, पाटलिपुत्र में किस महापुरुष की जन्मस्थली है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C, Guru Gobind Singh. Question number twenty nine है, चंद्रगुप्त किस वंश का संस्थापक था? तो A is the right answer, Maurya वंश का। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, सिखों के दसवें गुरु कौन थे? तो आप लोग गुरु नानक कभी नहीं मार के आइएगा, इसका सही आंसर होगा आपका A, Guru Gobind Singh. Question number thirty one है, पाटलिपुत्र का बुद्ध काल में नाम क्या था? तो C is the right answer, Pataligram. Question number thirty two है, एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, गांधी सेतु। और यह कहाँ अवस्थित है? तो ये पाटलिपुत्र में अवस्थित है, यानी कि कहें तो पटना में। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, कौमुदी महोत्सव कहाँ मनाया जाता था? तो C is the right answer, Pataliputra में। ओके, चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर पे, पाटलिपुत्रवैभवम् पाठ में किस नगर का वर्णन है? तो D is the right answer, Pataliputra का। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, यहाँ पे आपका, किसके शासनकाल में पाटलिपुत्र की शोभा तथा रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बी, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। ठीक है, चलते हैं अब हम लोग संस्कृत पे। ये हिंदी में था ऑब्जेक्टिव, अब ये संस्कृत पे हम लोग आ गए हैं। तो यहाँ पे भी पाटलिपुत्रवैभवम् है, यहाँ पे भी ओके, तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर पहला है आपका, पाटलिपुत्रम कस्या तटे अस्ति? पाटलिपुत्र किस तट के किनारे अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, गंगाया, गंगा तट के किनारे। क्वेश्चन नंबर टू है आपका यहाँ पे, कस्य शासकस्य काले पाटलिपुत्र नगरस्य शोभा रक्षा व्यवस्था च अति उत्कृष्टा आसीत्। किस शासन काल में पाटलिपुत्र नगर का शोभा रक्षा व्यवस्था अति उत्कृष्ट थी? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा बी, चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य के समय में। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका यहाँ पे, इति संघ कह आसीत्? इति संघ कौन था? भिक्षुक, कथाकार, यात्री, इतिहासकार। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, यात्री। इति संघ यात्री था। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका यहाँ पे, गुरु गोविंदस्य जन्म स्थानम के नाम्ना प्रसिद्धम अस्ति? गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थान किस नाम से प्रसिद्ध है? तो इसके पास आपका सही उत्तर हो जाएगा D is the right answer, Gurudwara. Question number five है, एशिया महादेशस्य दीर्घतमः सेतु कः? एशिया महादेश का सबसे बड़ा सेतु कौन है? आपके पास चार ऑप्शन है, लेकिन इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा सी, गांधी सेतु। क्वेश्चन नंबर फोर है, सॉरी क्वेश्चन नंबर सिक्स है, चंद्रगुप्त मौर्यस्य काले अस्य नगरस्य रक्षा व्यवस्था कीदृशी आसीत्? चंद्रगुप्त मौर्य काल में उनके नगर का रक्षा व्यवस्था कैसा था? तो इसका D is the right answer, अत्युत्कृष्टम, अत्युत्कृष्टम था, बहुत अच्छा था। क्वेश्चन नंबर सेवन है, गांधी सेतु कुत्र अस्ति? गांधी सेतु कहाँ था या कहाँ है अभी वर्तमान में? तो इसका A is the right answer, Pataliputra नगरे, पाटलिपुत्र नगर में, यानी कि पटना नगर में। क्वेश्चन नंबर एट है यहाँ पे आपका, क्या है देख लेते हैं, कस्य काले पाटलिपुत्रस्य रक्षा व्यवस्था संपन्नः आसीत्? किस काल में पाटलिपुत्र रक्षा का रक्षा व्यवस्था संपन्न हुआ? तो B is the right answer, Chandragupta Maurya के काल में, चंद्रगुप्त मौर्य के काल में। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन है, काव्य मीमांसा नामकः ग्रंथः क अलिखत? काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ को, को किसने लिखा था, कौन लिखा था? तो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन है, ठीक है, तो आप लोग बुक पढ़े होंगे तो पता होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, राजशेखर। काव्य मीमांसा नामक ग्रंथ के रचनाकार कौन है? तो राजशेखर हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है यहाँ पे, राज्ञः अशोकस्य समये अस्य नगरस्य वैभवं कीदृशम् आसीत्? राज राज्ञः मतलब राजा अशोकस्य मतलब अशोक के समय में पटना नगरस्य पटना नगर का वैभव कैसा था? तो C is the right answer, समृद्धम, समृद्ध और एक अच्छा नगर था। क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका यहाँ पे, बिहारस्य कस्मिन् नगरे गोलगृहम् अस्ति? बिहार में कहाँ गोलगृहम है, अवस्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, पाटलिपुत्र नगरे, पटना नगर में। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है यहाँ पे, कस्य नामांतरम पुष्प सॉरी कस्य नामांतरम पुष्पपुरम कुसुमपुरम वा प्राप्यते? किसका नामांतर पुष्पपुरम कुसुमपुरम वा प्राप्यते, मतलब कि किसका नाम पुष्पपुरम प्राप्त है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, पाटलिपुत्रस्य, पटना का। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है यहाँ पे आपका, कस्य वंशस्य काले पाटलिपुत्रस्य समृद्धा समृद्ध सॉरी समुद्धारो जातः? किस वंश काल में पाटलिपुत्र का समुद्धार जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, मुगल वंश काले, मुगल वंश के काल में समृद्ध हुआ था। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है यहाँ पे आपका, क्या है देख लेते हैं। पाटलिग्रामः कुत्र स्थितः आसीत्? पाटलिग्राम कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, गंगाया तीरे, गंगा तीरे, गंगा नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है यहाँ पे आपका, पाटलिपुत्रवैभवम् पाठे कस्य नगरस्य वर्णनम् अस्ति? पाटलिपुत्र नगर पाठ नगर का वर्णन कहाँ किया गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पाटलिपुत्रस्य। ओके, तो आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताएं, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। ओके, तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day. अब मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Okay, तो अब रख देती हूँ।